Hello everyone, welcome to GyanRonnieGS. आज 7 October 2020 के Current Affairs में जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं सारे क्वेश्चन देखेंगे, साथ ही Discussion करेंगे और हर एक क्वेश्चन से Related Important Facts भी देखेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, फिजियोलॉजी या मेडिसिन की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तो चार्ल्स एम राइस और माइकल ह्यूटन और हार्वे जे अल्टर, इन सभी को फिजियोलॉजी या मेडिसिन की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, नोबेल पुरस्कार जो है हार्वे जे अल्टर और चार्ल्स एम राइस ये जो हैं अमेरिका के हैं और माइकल ह्यूटन जो ब्रिटेन के हैं, इन सभी को यह पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए दिया गया है। और नोबेल पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 1901 में हुआ था और यह पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अनफिनिश्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रियंका चोपड़ा। तो अनफिनिश्ड नामक पुस्तक प्रियंका चोपड़ा ने लिखी है और प्रियंका चोपड़ा जो है फ्रेंड्स भारतीय अभिनेत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, 5 अक्टूबर। तो हाल ही में 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, इस दिवस को मनाने की मनाने का उद्देश्य जो है शिक्षकों की भूमिका, शिक्षा व शिक्षकों की स्थिति में सुधार लाना और विश्व में शिक्षकों के प्रति सहयोग को बढ़ावा देना और सम्मानित करना है। और भारत में शिक्षक दिवस प्रत्येक वर्ष 5 सितंबर को मनाया जाता है और इस दिवस को मनाने की घोषणा यूनेस्को ने की थी। और विश्व शिक्षक दिवस 2020 का थीम है teachers leading in crisis, reimagining the future. Next question करते हैं, कौन सा शहर 2023 विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? सही आंसर है ऑप्शन डी, डरबन। तो डरबन शहर जो है 2023 में विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, डरबन शहर जो है अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किस देश के शासक सबीर अल अहमद अल सबा का निधन हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, कुवैत। तो कुवैत देश के शासक सबीर अल अहमद अल सबा का निधन हो गया है हाल ही में। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, ऊपर बात हुआ फ्रेंड्स कुवैत की, तो कुवैत जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी है। कुवैत की करेंसी कुवैती दिनार है और कुवैत के वर्तमान में प्रधानमंत्री शेख नवाफ अल अहमद अल सबा हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किसे Indo American chamber of commerce यानी आईएसीसी ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए रतन टाटा। तो रतन टाटा को Indo American chamber of commerce यानी आईएसीसी ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। रतन टाटा को यह पुरस्कार उद्यमिता के क्षेत्र में उनके द्वारा किए गए उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया गया है और रतन टाटा जो हैं टाटा सन्स के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किसने हिंदुस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के चौहत्तरवें सत्र को संबोधित किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी पीयूष गोयल। तो पीयूष गोयल ने हिंदुस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के चौहत्तरवें सत्र को संबोधित किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, पीयूष गोयल जो हैं हमारे देश के केंद्रीय वाणिज्य, उद्योग और वर्तमान में रेल मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, विश्व अंतरिक्ष दिवस सप्ताह कब मनाया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक। तो विश्व अंतरिक्ष सप्ताह जो है 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक मनाया जा रहा है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, इस सप्ताह को मनाने का उद्देश्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में लोगों को जागरूक करना और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का मानव स्थिति की बेहतरी में योगदान के लिए वैज्ञानिकों को सम्मानित करना है। और विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2020 का थीम है satellite improve life. Next question करते हैं, किस बैंक ने ग्राम संपर्क अभियान पहल को शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक। तो पंजाब नेशनल बैंक ने ग्राम संपर्क अभियान पहल को शुरू किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, ग्राम संपर्क अभियान का उद्देश्य डिजिटल बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध कराना है। और ऊपर बात हुआ फ्रेंड्स पंजाब नेशनल बैंक की, तो इसकी स्थापना 19 मई अठारह सौ चौरानवे में हुआ था। इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है और इसके संस्थापक दयाल सिंह मटी मजीठिया और लाला लाजपत राय थे। और पंजाब नेशनल बैंक के वर्तमान में अध्यक्ष सुनील मेहता हैं और इसके वर्तमान में एमडी और सीईओ एस एस मल्लिकार्जुन राव हैं। और पंजाब नेशनल बैंक का टैगलाइन है the name you can bank upon. Next question करते हैं, किस देश का भारतीय दूतावास सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करने वाला पहला दूतावास बन गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी मेडागास्कर। तो मेडागास्कर देश का भारतीय दूतावास सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करने वाला पहला दूतावास बन गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, ऊपर बात हुआ है फ्रेंड्स मेडागास्कर की, तो मेडागास्कर जो है अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। मेडागास्कर की राजधानी एंटानानारिवो है। मेडागास्कर की करेंसी मालागासी एरियरी है और मेडागास्कर के वर्तमान में राष्ट्रपति आंड्री रजोएलिना हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किसने उड़ीसा के बालासोर से सौर मिसाइल यानी S L B M K fifteen का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी डीआरडीओ। तो डीआरडीओ ने उड़ीसा के बालासोर से सौर मिसाइल यानी S L B M K fifteen का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं। ऊपर बात हुआ फ्रेंड्स एस एल बी एम की, तो इसका फुल फॉर्म होता है सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल। और सौर मिसाइल लगभग 800 किलोमीटर की सीमा में लक्ष्य को मार गिराने में सक्षम है और यह मिसाइल बाकी मिसाइलों की तुलना में हल्की और संचालन में आसान होगी। साथ ही फ्रेंड्स ऊपर बात हुआ है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation और इसे हिंदी में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहते हैं। इसकी स्थापना 1958 में हुआ था। इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बॉर्डर इलाके में सात हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ के कम्युनिकेशन नेटवर्क के किस प्रोजेक्ट को केंद्र सरकार ने मंजूरी दी है? सही आंसर है ऑप्शन ए एस्कॉन फेज फोर। तो बॉर्डर इलाके में सात हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ के कम्युनिकेशन नेटवर्क एस्कॉन फेज फोर प्रोजेक्ट को केंद्र सरकार ने मंजूरी दी है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य बॉर्डर इलाकों में कम्युनिकेशन को बढ़ावा देना है। और ऊपर बात हुआ फ्रेंड्स एस्कॉन की, तो इसका फुल फॉर्म होता है army static switched communication network, ये आपने ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करें GyanRonnieGS, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नेक्स्ट वीडियो चैनल पर मैं अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। साथ ही आप हमारे डेली के Current Affairs का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए Telegram Channel GyanRonnieGS को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या फिर आप WhatsApp Group में भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।